हेलो बच्चों, कैसे आप सभी? होप करती हूँ कि सभी बहुत अच्छे होंगे। मैं आप लोग के लिए इस वीडियो में लेकर आई हूँ हिंदी दिवस पर निबंध या फिर भाषण। सो चलिए शुरू करते हैं। आप इसे अपने भाषण में यूज़ कर सकते हैं या फिर अगर आपको निबंध लिखने के लिए आए तो आप उसमें भी इसको यूज़ कर सकते हैं। तो चलिए शुरू करते हैं बिना देरी के। अगर चैनल पर नए हैं, मेरी वीडियो फर्स्ट टाइम देख रहे हैं और ये वीडियो आपके लिए हेल्पफुल होती है, पसंद आती है तो वीडियो को लाइक कीजिएगा और दोस्तों के साथ शेयर करना बिल्कुल भी ना भूलिएगा। तो एक स्लोगन के साथ हम शुरू करेंगे। हिंदी से है हम सबकी पहचान, हिंदी से है हम सबकी पहचान, हिंदी से ही है देश महान, हिंदी से ही है देश महान। हिंदी दिवस हर साल 14 सितंबर को मनाया जाता है, जिसका उद्देश्य हिंदी भाषा के महत्व को समझाना और उसके प्रति लोगों में जागरूकता फैलाना है। 14 सितंबर उन्नीस सौ उनचास को संविधान सभा ने हिंदी को भारत की राजभाषा के रूप में स्वीकार किया था। इसी महत्वपूर्ण घटना की स्मृति में यह दिन मनाया जाता है। हिंदी हमारी सांस्कृतिक धरोहर है और देश की एकता में महत्वपूर्ण भूमिका निभाती है। यह हमें एकजुट करती है और विभिन्न क्षेत्रों में हमारी पहचान को मजबूती प्रदान करती है। हिंदी दिवस पर विभिन्न संस्थानों में हिंदी भाषा से संबंधित कार्यक्रम, प्रतियोगिताएं और साहित्यिक आयोजन होते हैं, जिससे भाषा के प्रति प्रेम और सम्मान बढ़ता है। हिंदी को अपनाकर हम अपनी संस्कृति और परंपराओं को सहेज सहेज सकते हैं। इसलिए हमें गर्व के साथ हिंदी का प्रयोग करना चाहिए तथा सदैव हिंदी के प्रयोग को बढ़ावा भी देना चाहिए। तो चलिए, अगर आप लोगों को वीडियो पसंद आई हो तो लाइक कीजिएगा, दोस्तों के साथ शेयर कीजिएगा और चैनल पर नए हैं सो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा। Thank you, thanks for watching.